अगर आपको लगता है कि कोरोना वायरस खांसने और छींकने भर से ही फैलता है तो आप गलत हैं और इसलिए आज हम आपके लिए नई रिसर्च रिपोर्ट लेकर आए हैं। ध्यान से देखिए और अपने मित्रों को भी दिखाइए कि आखिर कैसे स्मार्टफोन से भी कोरोना वायरस फैल सकता है।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
कोरोना वायरस को WHO ने महामारी घोषित कर दिया है। दुनिया भर में फैले इस वायरस का खतरा लगातार भारत में भी बढ़ रहा है। एयरपोर्ट से आने वाले लोगों की स्क्रीनिंग की जा रही है। वहीं सरकार भी इसे लेकर एडवाइजरी जारी कर चुकी है। चीन, ईरान, साउथ कोरिया में कोरोना वायरस से बड़ी संख्या में लोग संक्रमित हो चुके हैं। इस वायरस का फिलहाल कोई भी इलाज नजर नहीं आ रहा है, लेकिन सावधानी रखने से इस वायरस से बचा जा सकता है। अपना ध्यान रखने के साथ ही हमें अपने गैजेट्स का भी अब ध्यान रखने की ज़रूरत है। दरअसल एक मेडिकल साइंटिस्ट ने चेतावनी दी है कि कोरोना वायरस कहीं से भी लोगों में फैल सकता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अगर आप अपनी स्मार्टफोन की स्क्रीन को बार-बार टच करते हैं तो अपने चेहरे को छूने से पहले अपने हाथों को भली-भांति धो लें, क्योंकि आपके स्मार्टफोन की स्क्रीन से भी कोरोना वायरस आपके अंदर एंटर कर सकता है। कोरोना वायरस निर्जीव सतह पर करीब एक हफ्ते तक जिंदा रह सकता है। हालांकि इंसान के शरीर से यह कफ या छींक के रूप में ही बाहर आता है। वायरस के संक्रमण का सबसे ज्यादा खतरा संक्रमित इंसान के सीधे संपर्क में आने पर ही होता है। चलिए अब आपको बताते हैं कि स्मार्टफोन से इस वायरस को कैसे खत्म किया जाए। जानकारों के मुताबिक अल्कोहल वाइप से स्मार्टफोन को साफ करके वायरस को समाप्त किया जा सकता है। वहीं वायरस से बचने के लिए लोगों को सैनिटाइजर से हाथ साफ करने की भी सलाह दी जा रही है, लेकिन उसके साथ-साथ आपको अपने पर्सनल गैजेट्स को भी वायरस फ्री रखना होगा। इसके लिए आपको ये बातें ध्यान रखनी चाहिए। पहली, तेजी से फैलने वाला कोरोना वायरस के इन्फेक्शन से बचने के लिए पब्लिक सर्विस का इस्तेमाल कम से कम करें, जैसे पब्लिक कंप्यूटर या साइबर कैफे का इस्तेमाल करने से कम कर दें। पब्लिक टॉयलेट्स का भी इस्तेमाल करने से अभी फिलहाल बचें। दूसरा, अपने स्मार्टफोन को हैंड सैनिटाइजर से साफ कर सकते हैं। ऐसा करने से पहले फ़ोन को स्विच ऑफ कर लें। अल्कोहल वाले किसी भी प्रोडक्ट से गैजेट्स को साफ करने के लिए मना किया जाता है, लेकिन ऐसा करना अब जरूरी हो जाता है। 60% अल्कोहल कंटेंट वाले किसी भी हैंड सैनिटाइजर से अपने फ़ोन को क्लीन कर सकते हैं। तीसरा, वायरस से बचने के लिए अपने पर्सनल लैपटॉप को भी साफ रखना जरूरी है। इसके लिए सबसे पहले लैपटॉप को ऑफ कर दें। 60% अल्कोहल वाले सैनिटाइजर से टिश्यू पेपर की मदद से लैपटॉप को साफ कर सकते हैं। चौथा, स्मार्टफोन अपने रुमाल को ट्राउज़र की एक ही जेब में ना रखें। अपने फ़ोन या लैपटॉप को साफ करने के बाद हमेशा अपने हाथों को भी साबुन और पानी से अच्छी तरह से धो लें। पांचवा, फ़ोन कॉल करने के लिए हमेशा ईयरफोन्स का इस्तेमाल करें। यह फ़ोन से वायरस को आपके चेहरे पर आने की संभावना को कम कर सकता है। साथ ही अपने ईयरफोन्स को भी साफ करना ना भूलें। आप साफ करने के लिए किसी भी हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन में कम से कम एक बार अपने पर्सनल गैजेट्स को नियमित रूप से साफ करने की आदत जरूर बना लें।